ATM यानि की Automated Teller Machine इस टम से तो हम सब लोग वाकेफ है बट आज मैं कुछ interesting facts लेके आया हूँ आपके सामने जो शायद आपने कभी ना सुने हो Welcome to my channel, I'm Mr. Conscious Have a nice day ATM का invention John Shepard Baron जो कि एक Scottish citizen है उसने 1965 में किया था एक दिन Baron bank में गए money withdraw के लिए लेकिन वो एक मिनिट के लिए चूप गए जिसके वज़ा से bank close हो गया फिर Baron ने सोचा कि क्यों ना ऐसा machine बनाया जाए जिससे कि हम 24 hours money withdraw कर सके उसके approximately 2 साल के बाद उसने first ATM machine invent कर दे cash withdraw करने के लिए पहली ATM machine 27th of June 1967 में breakless bank of London में डाली गई और उस machine में से सबसे पहले money withdraw करने वाला इंसान ने comedy actor था जिसका नाम रेज वैंडरे था जॉन शेफर बैरोन पहले six digit का ATM पिन नंबर रखना चाहते थे लेकिन उसकी वाइब कैरोलीन को six digits याद नहीं रहते थे इसलिए उसने four digit का ATM पिन नंबर रखा जो कि आज भी हम ATM में डालते हैं इंडिया में सबसे पहले ATM मशीन की सर्विस 1987 में Hong Kong and Shanghai Banking Corporation HSBC के द्वारा Mumbai में स्टार्ट हुई ऐसा नहीं है कि ATM से हम सिफ money withdraw कर सकते हैं हम gold भी उसमें से withdraw कर सकते हैं सबसे पहला gold plate extracting machine Emirates Palace Hotel Abu Dhabi में install किया गया और इस machine के अंदर से 320 different different type के gold item हम withdraw कर सकते हैं floating ATM machine यानि की तेरता हुए ATM machine इंडिया के के कोची में SBI यानि की State Bank of India के द्वारा इंस्टॉल किया गया था और ये supervised किया गया था Kerala Shipping and Inland Devigation Corporation यानि की KSINC कमपनी के द्वारा European country Romania में bank account के बिना भी ATM machine का यूज हो सकता है हाला कि ऐसी facilities कही सारे country में provide नहीं की जाती है including our India Brazil के अंदर biometric ATM का यूज किया जाता है banking transaction and password की safety के लिए और इस ATM को यूज करने के लिए ATM machine को अलग अलग countries में अलग अलग names से बुलाया जाता है United Kingdom और New Zealand में इसको cash point या cash machine के नाम से बुले जाता है तो Australia और Canada में इसको money machine के नाम से बुले जाता है जिसके अंदर हम card अगर डालते है तो वो अंदर first जाता है और every time जब हमें transaction करना होता है या फिर cash withdraw करने होता है तो हमें bank से एक दूसरा ATM card लेना पड़ता था 0 और 9 के बीच में ऐसी 10,000 possibilities है valid pin बनाने की और सबसे ज्यादा जो most common passwords है वो है 1, 2, 3, 4, 4 times 1, 4 times 0 और the least commonly used password जो है वो है 8068 अगर कोई पूरे के पूरे ATM मशिन को चोरी करने की कोशिश करता है तो वो बहुत ज्यादा दूर नहीं जा सकता है क्योंकि हर ATM मशिन के अंदर एक chip लगी होती है जो कि GPS के द्वारा track की जा सकती है ATM मशिन के अंदर जहांपे currency notes रखे होते हैं उसके बाजू में एक blue color की ink की bottle रखे होती है अगर कोई forcefully ATM मशिन में से पैसे withdraw करने की कोशिश करता है या फिर ATM मशिन को तोटने की कोशिश करता है तो वो ink पूरी currency notes पे spread हो जाएगी और वो चोर ऐसी ink वाली notes लेके कहां जाएगा दुनिया का सबसे उचा ATM नाथू ला में placed है जिसकी height 14300 feet above sea level है और ये union bank of India के द्वारा operate किया जाता है specially army personal के लिए बनाया गया है जिसकी posting इंडो चाइना border पे होती है ये बहुत ही अच्छा काम की है So guys last way मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ATM के inventor John Shefford Baron का birthplace इंडिया है 23rd of June 1925 में Megali के शिलोग में उसका जन्म हुआ था और John के पिता Wilfred Baron जो की एक Chief Engineer थे Chicago Port Commissioner के So guys ये थे ATM के बारे में कुछ interesting facts अगर ये जान के आपको मज़ा आया है तो निचे जाके वीडियो को लाइक कर दीजे कमेंट करके बताए कि कैसे लगी वीडियो शेर करना ना भूले इसको अपने friends और family के साथ और अगर ऐसी ही interesting वीडियो और चाहिए तो subscribe करिए इस चैनल को बगल में bell icon बनके अएगा उसको दबाना मत बुलिएगा और मिलते हैं अगरे वीडियो में until then I am Mr.Conscious, bye bye